Hello guys, how are you? कैसे हैं आप? देखिए, आज हम शुरू करते हैं Phrases पार्ट 2 से। आई होप आपने इससे पहले वाली वीडियो में जो Phrases थे उनको ठीक से प्रैक्टिस किया। देखिए, मैं बार-बार आपको रिमाइंड करा रहा हूँ, ये लैंग्वेज है, ये सब्जेक्ट नहीं है, ये पढ़ने से रटने से नहीं सीखा जाएगा। You will have to practice it again and again. जैसा मैंने लास्ट वीडियोस में भी आपको बताया कि कम से कम दिन में 3 से 4 बार आपको इनको रिवाइज करना है, इनको प्रैक्टिस करना है, बोलना है और अपने साथ कम्युनिकेट करना है, राइट। अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप पहली वीडियो से शुरू कीजिए, जिससे आपकी ग्रास्पिंग परफेक्ट रहेगी। और प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको नए नोटिफिकेशन नई वीडियो के इमीडिएटली मिल जाएंगे। चलिए, तो हम आज Phrases पार्ट 2 से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम शुरू करते हैं Phrases with use of let. देखिए, पहला फ्रेज है लेट मी डू इट। इसका मतलब होता है मुझे करने दो। जैसे कभी भी कोई भी इंसिडेंस हो सकता है, आपके घर पे, अ, कोई भी काम करना है, कई लोग हैं, तो आपको लगता है कि आपको ये काम करना है, तो आप, आप पहले अपनी पहल करके बोल सकते हैं लेट मी डू इट, कि मैं करूँगा इसको, ठीक है, मुझे करने दो, राइट। तो आप इसे ऐसे ही बोलेंगे लेट मी डू इट। आप घर पे भी बोल सकते हैं, फ्रेंड सर्कल में भी बोल सकते हैं, कहीं भी बोल सकते हैं। इसका बोलने का तरीका यही होगा, let me do it. Next one, let me tell you one thing. ये देखिए, कभी भी आप अपनी बात जब भी शुरू करने जा रहे हैं किसी के सामने, तो उसमें उस तरीके से बोला जाता है। जैसे इसका मतलब होता है कि मैं एक बात बताता हूँ, जैसे हिंदी में बोलते हैं ना, मैं एक बात बताता हूँ, let me tell you one thing. फिर उसके बाद आपका जो भी सेंटेंस है वो आप स्टार्ट कर सकते हैं। फाइन, इसको कहीं भी बोला जा सकता है। Next one is let's go. Sorry, पहले है लेट्स डू। लेट्स डू का मतलब चलो करते हैं। ये देखिए, लेट्स, लेट्स का लेट अस, लेट्स, लेट्स जो है ये शॉर्ट फॉर्म है लेट अस का। ये आगे आपको नाउन में बताऊंगा, ये प्लूरल हो गया एक्चुअली। तो ये दो या दो से ज़्यादा लोग जब होते हैं तो उस केस में बोलते हैं। जैसे आपकी टीम है, दो जने हो या दो से ज़्यादा जने हो, तो आपको कोई भी काम करना है या स्टार्ट करना है तो आप कहेंगे लेट्स डू, ओके, या लेट्स स्टार्ट भी कह सकते हैं। सिमिलरली नेक्स्ट है लेट्स गो। इसी तरीके से अगर आप दो या दो से ज़्यादा लोग हैं, आपको कहीं पे जाना है, तो आप बोल सकते हैं let's go, right. Next one, let me handle this matter. इसका मतलब क्या हुआ कि इस मामले को मुझे देखने दो या मैं इस मामले को देखता हूँ, राइट। तो इसको भी इसी तरीके से यूज़ किया जा सकता है, कहीं भी यूज़ किया जा सकता है। आपको कोई भी काम है, कोई भी मैटर है जो आपको लगता है कि आप उसको हैंडल कर सकते हैं, तो आप इसको ऐसे स्टार्ट कर सकते हैं। ऐसे आप, आ, परमिशन मांग सकते हैं किसी से, या फिर इस तरीके से आप इनिशिएट कर सकते हैं, let me handle this matter, right. Next one is let's see.
देखिए लेट्स सी का मतलब है ये कभी भी कहाँ यूज़ किया जा सकता है कि जैसे किसी ने आपसे कुछ भी पूछा कि आपको कोई जवाब देना है या आपको कोई रिमाइंडर देना है, तो आप उसको ये बोलेंगे लेट्स सी, मतलब देखते हैं, राइट। आपको कुछ टाइम के लिए टालना है उसको, तो उस केस में भी आप बोल सकते हैं लेट्स सी, देखते हैं। Next one is I let you know. इसका मतलब क्या होता है, मैं आपको बता दूंगा। जनरली क्या होता है, जैसे किसी ने आपसे कोई काम बोला है ना, या किसी ने आपसे कुछ भी करने के लिए बोला, तो आप उसको यही रिप्लाई दे सकते हैं आई लेट यू नो, मैं आपको बता दूंगा। अगर आपको इमीडिएटली रिप्लाई नहीं देना है उस चीज़ का और आपको कुछ सोचने के लिए टाइम चाहिए, तो आप ऐसे बोल सकते हैं I let you know, right. Next one, let me finish please. ये कहाँ बोलते हैं, जब भी कोई ग्रुप डिस्कशन हो या दो तीन चार लोग बात कर रहे हो आपस में और आप अपनी बात पूरी नहीं कर पाए, उसके बीच में अगर कोई इंटरप्ट कर देता है, तो उस केस में आप इस तरीके से बोलते हैं लेट मी फिनिश प्लीज़। इसका मतलब है प्लीज़ मेरे, मेरी बात पूरी होने दीजिए, इसका मतलब ये हुआ, right. Next one is let me think. Let me think का मतलब मुझे सोचने दो या मुझे सोचने का कुछ समय दीजिए। जब भी कोई आपसे किसी काम के लिए बोलता है कि आपको ये काम करना है, आप प्लीज़ मेरा ये काम कर देंगे, तो आप बोलते हैं आपको इमीडिएटली रिप्लाई नहीं देना है, तो आप बोल सकते हैं let me think, fine. Next one is let's discuss. इसका मतलब क्या होता है, लेट्स डिस्कस का मतलब होता है चलो डिस्कस करते हैं, है ना। कोई भी, कोई भी पॉइंट हो, कोई भी बात हो, उसको डिस्कस करते हैं। फैमिली में भी हो सकता है, फ्रेंड सर्कल में भी हो सकता है, कहीं भी बोल सकते हैं इसको, फाइन। अब मैं देखिए एक एक करके सारे फ्रेजेस को रिपीट कर रहा हूँ, आप मेरे साथ साथ रिपीट करेंगे। Let me do it, let me tell you one thing, let's do, let's go, let me handle this matter, let's see, I let you know, let me finish please, let me think, let's discuss, right. सारे फ्रेजेस को आपको मिनिमम थ्री टाइम्स दिन में रिवाइज करना है। आप वीडियो से नोट्स भी बना सकते हैं या वीडियो को तीन बार देख सकते हैं दिन में, और कोशिश कीजिए कि मिरर के सामने खड़े होकर आप इनको रिवाइज करें, अपने आप से कम्युनिकेट करें, और इतना कम्युनिकेट करें, इतना रिवाइज करें, इतना रिपीट करें कि ये सब मेमोराइज हो जाएं आपको, आपके मुंह से ये ऑटोमेटिकली फ्रेजेस निकलने लग जाएं, राइट। इसी, इसके बाद ये आपके कम्युनिकेशन में आएंगे। ओके, नेक्स्ट देखिए ये पोलाइट फ्रेजेस कहलाती हैं। पोलाइट का मतलब इन, ये बहुत पोलाइटली बोली जाती हैं। जैसे number one, please don't talk. जब भी कोई, अम, बात कर रहा हो या, अ, आपसे छोटे कोई बात कर रहे हो या बड़े बात कर रहे हो, आपको डिस्टर्बेंस हो रहा है, तो आप उनको बोल सकते हैं please don't talk, right. Next, no talking please. ये भी बिल्कुल इसका मतलब ये सेम ही होता है ऊपर वाले का, इसका बस सेंटेंस अलग हो गया, no talking please. Next one, please keep quiet.
प्लीज़ चुप रहिए, right. Next one, please make sure. इसका मतलब क्या होता है कि आप किसी को भी एश्योर कर रहे हैं, किसी को आपने कोई भी काम करने के लिए बोला या किसी को भी रिमाइंड करा रहे हैं आप दोबारा कि प्लीज़ मेक श्योर ये काम हो जाना चाहिए, प्लीज़ मेक श्योर ये काम हो जाना चाहिए, फाइन, प्लीज़ पक्के से कर देना ये काम को, इस तरह से बोलते हैं ना हिंदी में, इसी तरीके से इंग्लिश में बोलते हैं इसको please make sure, fine. Next one, please be comfortable. कई बार क्या होता है कि आपके यहाँ पे कोई भी नया कोई अनजान आदमी आता है, है ना, आपके ऑफिस में, आपके घर पे, वो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील करता है, मतलब नया नया फील करता है ना, तो आप उसको कंफर्टेबल कराते हैं, बोलते हैं प्लीज़ बी कंफर्टेबल, राइट, कि हाँ आराम से अपना ही घर समझिए, बोलते हैं ना हिंदी में, इसी तरह से इसको इंग्लिश में बोलते हैं। Next one, please try to understand. इसका मतलब होता है प्लीज़ समझने की कोशिश कीजिए। ये सेंटेंस कहीं भी यूज़ किया जा सकता है, फाइन, आप अपने फ्रेंड सर्कल में भी यूज़ कर सकते हैं, कहीं भी फ्लुएंटली यूज़ होता है, फ्रिक्वेंटली यूज़ होता है। Next one is please have a seat. ये कहीं भी यूज़ हो सकता है, आपके ऑफिस में कोई आया है, आपका गेस्ट आया है, घर पे आया है, किसी को भी बोलते हैं ना कि प्लीज़ बैठिए, तो उसी को इंग्लिश में बोलते हैं please have a seat. Tone यही रहेगा जैसे मैं बोल रहा हूँ, right. Next one is please don't mind it. Please इसका बुरा मत मानिए, हिंदी में बोलते हैं अपन प्लीज़ डोंट, प्लीज़ इसका बुरा मत मानिए, उसी को इंग्लिश में बोलेंगे प्लीज़ डोंट माइंड इट। इसी का एक और सेंटेंस हो सकता है I hope you don't mind it, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने बुरा नहीं माना, राइट। मैं ये सारे सेंटेंस एक एक करके दोबारा रिपीट करता हूँ, आप मेरे साथ रिपीट करेंगे उसी टोन में, उसी फोनेटिक्स में। Please don't talk, not talking please, please keep quiet, please make sure, please be comfortable, please try to understand, please have a seat, please don't mind it, I hope you don't mind it. देखिए, किसी भी फ्रेज का कोई भी मतलब आपको समझ में नहीं आ रहा है, कहीं भी कोई दिक्कत हो रही है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आप किस तरह से प्रैक्टिस कर रहे हैं, प्रैक्टिस करने में आपको प्रॉब्लम हो रही है, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम है आपकी, और या आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, आप प्लीज़ कमेंट कीजिए, जिससे कि मुझे पता चलेगा कि आप किस तरीके से समझ पा रहे हैं इनको या आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं आपकी अपनी जो नेक्स्ट वीडियोस बनाऊंगा डेफिनेटली उन पॉइंट्स को वहाँ पे कंसिडर करूँगा, राइट। नेक्स्ट देखिए, ये इंस्ट्रक्टिव Phrases होती हैं। इंस्ट्रक्टिव Phrases मतलब जब आप किसी को ऑर्डर देते हैं या किसी को आप थोड़ा गुस्से से बोलते हैं, राइट।
Number one, stop this nonsense. जैसे बोलते हैं ना कि बंद करो ये बकवास, कोई भी आपको डिस्टर्ब कर रहा है या आप बिजी हैं या किसी भी केस में आपको बोलना होता है ना कि बंद करो ये बकवास, स्टॉप दिस नॉनसेंस। चाहे कोई उल्टा सीधा बोल रहा है आपको या कोई शोर मचा रहे हैं बच्चे, उनको आपको मना करना है, फाइन। या आपका जूनियर है कोई भी, जनरली ये छोटे लोगों को ही बोल सकते हैं आप, अपने से बड़ों को ऐसे नहीं बोल सकते, fine. Next is stop kidding. इसका मतलब होता है भैया मजाक मत करो, फालतू की मजाक मत करो, है ना, उसको बोलते हैं इंग्लिश में stop kidding. Next is keep quiet. ये भी ऑर्डर फॉर्म में हो गया। अगर इसमें प्लीज़ लगा देते, जैसे लास्ट वाला था प्लीज़ कीप क्वाइट, उसका मतलब तो हो गया कि रिक्वेस्ट कर सकते हैं, वो किसी बड़े से भी बोल सकते हैं। और इसको अगर आप ऐसे बोलेंगे कीप क्वाइट, ये ऑर्डर फॉर्म में हो गया, ये अपने से छोटे को बोलेंगे या बराबर वाले को बोलेंगे, right. Mind your own business, इसका मतलब ये, इसका हिंदी में मतलब होता है अपने काम से काम रखो, fine. Next is mind your business, ये भी इसी सेंटेंस का दूसरा सेंटेंस है एक्चुअली, दोनों की सेंस सेम है। Next one, this is none of your business, इससे आपका कोई मतलब नहीं है, है ना। ये तीनों सेंटेंसेस सेम जगह बोले जाते हैं, ये तीनों सेंटेंसेस एक्चुअली सिनोनिम्स हैं, समानार्थी सेंटेंसेस हैं, fine. Next one is get lost, जैसे गुस्से से बोलते हैं ना हम किसी को भी, गेट लॉस्ट, भाग जाओ, चले जाओ यहाँ से। नेक्स्ट वन, डोंट शाउट, शोर मत मचाओ, right. Next one is don't angry me, मुझे गुस्सा मत दिलाओ, डोंट एंग्री मी, राइट। ये भी थोड़ा सा जोर से बोला जाएगा। नेक्स्ट, डोंट डिस्टर्ब मी, मुझे डिस्टर्ब मत करो, right. Next, don't waste my time, मेरा टाइम वेस्ट मत करो। Next, I don't want to see your face again, हिंदी में बोलते हैं ना, मैं मैं तुम्हारा चेहरा दोबारा देखना नहीं चाहता यहाँ पे, फाइन, मैं तुम्हें दोबारा देखना नहीं चाहता हूँ, उसी को बोलते हैं इंग्लिश में I don't want to see your face again. मैं ये सारे sentence one by one repeat कर रहा हूँ, आप मेरे साथ रिपीट करेंगे। Stop this nonsense, stop kidding, keep quiet, mind your own business, mind your business, this is none of my business, sorry this is none of your business, get lost, don't shout, don't angry me, don't disturb me, don't waste my time, I don't want to see your face again. देखिए गाइज, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, एक छोटा सा इंसिडेंस है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैंने इंग्लिश कम्युनिकेशन सीखा था 1992 में, when I was in twelfth standard, जब मैं बारहवीं क्लास में पढ़ता था। उस टाइम पे टेक्नोलॉजी नहीं हुआ करती थी, इंटरनेट नहीं था। आज आप इतना इजीली वीडियोस वगैरह सब देख पा रहे हैं, कुछ भी नहीं था, कंप्यूटर भी नहीं थे उस टाइम पे, इंटरनेट नहीं था, राइट। हम लोग क्या करते थे, छोटा सा ऑडियो कैसेट रिकॉर्डर होता था, उसमें हम लोग कैसेट डालते, कैसेट में अपनी आवाज़ में सारे वर्ड मीनिंग, सारे सेंटेंसेस इस तरह से रिकॉर्ड करते थे, फिर उनको सुनते थे। ईयरफोन हेडफोन भी नहीं होते थे, उनको सुनते थे और बार-बार उनको हम लोग रिपीट करते थे। तो बहुत टफ होता था एक्चुअली। हम लोगों ने जब इंग्लिश सीखी उस टाइम पे बहुत टफ होता था, लेकिन फिर भी अप्रोच थी, एक एग्रेशन था, तो हम लोग सीख गए, फाइन। आज अगर आप चाहें तो आज आप जो चीज़ हम लोग दो दिन में कर पाते थे वो आप यहाँ पे दो मिनट में कर सकते हैं आज की डेट में। तो आज टेक्नोलॉजी की वजह से, technology so fast nowadays, right. तो आप टेक्नोलॉजी को यूज़ करके आप कर सकते हैं, बट आपको प्रैक्टिस और डेडिकेशन आपको ज़्यादा दिखाना होगा, आपको, आप बहुत जल्दी सीख जाएंगे, राइट। नेक्स्ट स्लाइड, ये देखिए इंट्रोगेटिव Phrases होते हैं। इंट्रोगेटिव जब आप किसी से कोई क्वेश्चन पूछते हैं, fine. What do you do, इसका मतलब आप क्या करते हो। वेयर आर यू फ्रॉम, इसका मतलब हुआ आप कहाँ से हैं, मतलब आप कहाँ के रहने वाले हैं। व्हाट्स योर प्रॉब्लम, आपकी क्या प्रॉब्लम है, क्या समस्या है आपकी। हु टोल्ड यू, आपको ऐसा किसने बोला, हिंदी में बोलते हैं ना। व्हाट डू यू थिंक, आप क्या समझते हैं। इसको आप पोलाइटली भी बोल सकते हैं, व्हाट डू यू थिंक। आप किसी से पूछ सकते हैं कि आपके क्या ओपिनियन है, आप, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, इसको उस सेंस में भी बोला जा सकता है, right. Next, what do you feel, आप कैसा फील करते हैं, कैसा महसूस करते हैं। Next, what about your opinion, आपके क्या विचार हैं किसी भी पॉइंट के बारे में, किसी भी, अ, मैटर के बारे में जब आप डिस्कस कर रहे होते हैं तो आपको किसी, किसी भी, अ, सेकंड पर्सन या थर्ड पर्सन से पूछना होता है कि व्हाट अबाउट योर ओपिनियन, मतलब आपके क्या विचार हैं इसके बारे में, right. Next, why don't you do it, जैसे हिंदी में बोलते हैं ना, आप क्यों नहीं कर लेते हो इसको, आप क्यों नहीं करते हो ये काम, फाइन। इसी तरीके से बोलेंगे why don't you do it. Next is what is your opinion, आपके क्या विचार हैं, आपके क्या ओपिनियन है। ये बिल्कुल सेम सेंस है इस सेंटेंस का, व्हाट अबाउट योर ओपिनियन और what is your opinion, what's your opinion. देखिए व्हाट इज योर ओपिनियन शुद्ध हिंदी, शुद्ध इंग्लिश है, बट इसको फ्रेज में बोला जाएगा व्हाट्स योर ओपिनियन। ये व्हाट इज का शॉर्ट फॉर्म होता है what's, right. Next is who is that, वो कौन है। विच वन, कौन सा, ये कई बार बोलते हैं ना कौन सा, विच वन।
Do you really think so? वास्तव में आप ऐसा समझते हैं? Is everything all right? क्या सब कुछ सही है? हिंदी में बोलते हैं ना, राइट? ओके, मैं वन बाय वन सारे सेंटेंसेस को रिपीट करता हूँ, आप मेरे साथ रिपीट करेंगे। What do you do? Where are you from? What's your problem? Who told you? What do you think? What do you feel? What about your opinion? Why don't you do it? What's your opinion? Who is that? Which one? Do you really think so? Is everything all right? Okay, now the last slide. Negative phrases. देखिए नेगेटिव Phrases होते हैं। नेगेटिव Phrases मतलब इसमें सब सारे नकारात्मक सेंटेंस होंगे। जैसे ही इज़ नॉट वेल, मतलब वो सही नहीं है। अ, सही मतलब उसकी तबीयत सही नहीं है, ये उस केस में बोलते हैं। जैसे बोलते हैं ना आई एम नॉट वेल, मतलब मेरी तबीयत सही नहीं है। ही इज़ नॉट वेल, इसी तरीके से। आई डोंट थिंक सो, मैं ऐसा नहीं समझता। आई कांट से, मैं नहीं कह सकता। Fine. I don't feel so, मैं ऐसा महसूस नहीं करता। आई डिडंट अज्यूम इट, देखिए इसमें डिडंट आ गया, डिडंट डिड नॉट का शॉर्ट फॉर्म है पास्ट टेंस का। आई डिडंट अज्यूम इट, इसका मतलब क्या हुआ कि मैंने ऐसा नहीं सोचा था। इसकी हिंदी होगी मैंने ऐसा नहीं सोचा था। Fine. Next, I totally disagree, मतलब मैं बिल्कुल भी एग्री नहीं करता, मतलब मैं बिल्कुल भी इस चीज़ से सहमत नहीं हूँ। नो आई डोंट वांट, नहीं मुझे नहीं चाहिए। दिस इज़ नॉट फेयर, ये सही नहीं है। आई डोंट केयर, मतलब मैं कोई केयर नहीं करता, मैं कोई, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसका हिंदी में ये मतलब होता है। आई डोंट नो, मुझे पता नहीं है। आई एम नॉट गेटिंग यू, मतलब मुझे आपकी बात समझ में नहीं आ रही है, मुझे समझ में नहीं आ रहा आप क्या बोल रहे हो, ऐसे बोलते हैं ना हिंदी में। I am not getting you. Next, I really don't understand, वास्तव में मुझे समझ में नहीं आ रहा। कई बार बोलते हैं ना मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा आप क्या बोल रहे हो, मुझे समझ में नहीं आ रहा आप क्या करते हो। I really don't understand. Fine. I don't think so, मुझे ऐसा नहीं लगता है या मैं ऐसा नहीं सोचता हूँ। आई एम नॉट श्योर, मुझे, मैं पक्का नहीं हूँ, मुझे पक्का नहीं कह सकता। Fine. This is not my cup of tea, इसका मतलब क्या होता है, ये मेरा काम नहीं है, ये इसकी इंग्लिश होती है, ये मेरा काम नहीं है या ये, ये मेरे फील्ड का काम नहीं है। ओके, तो उसे कहेंगे this is not my cup of tea. देखिए सारे सेंटेंसेस वन बाय वन मैं बोल रहा हूँ, आप मेरे साथ रिपीट करेंगे। He is not well, I don't think so, I can't say, I don't feel so, I didn't assume it. I totally disagree. No, I don't want. This is not fair. I don't care. I don't know. I'm not getting you. I really don't understand. I don't think so. I'm not sure. This is not my cup of tea. Okay guys, that's it for the day. Please like, share, subscribe this video and press the bell icon. और जो भी कुछ आपका कमेंट हो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर भेजिए। Thank you very much.